Hello friends, welcome to my channel indianmomcom. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ पेट से संबंधित, यानी पेट का कोई भी विकार है वो इस तरीके से हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। चाहे तो पेट में ज़्यादा गैस बनती है, अपच रहती है, आपको गैस, एसिडिटी, कब्ज, इन समस्याओं को फेस करना पड़ रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास है। इसमें जो तरीके बता रही हूँ वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होंगे। आपने कच्चा पपीता सुना होगा, कच्चे पपीते के फ़ायदे आपने यूरिक एसिड को क्योर करने के लिए सुने होंगे, लेकिन ये पेट से संबंधित जितनी भी समस्याएं हैं उनको ठीक करता है। आपने कच्चे पपीते की सब्जी रोज़ाना खानी है। ऐसा करने से पेट से संबंधित जितनी भी समस्याएं हैं वो दूर हो जाती हैं। पका हुआ पपीता और पपीते के पत्ते, पपीते के पत्ते जो है कैंसर को दूर करते हैं। पका हुआ पपीता कब्ज को दूर करता है, उसमें अच्छी मात्रा में फाइबर, विटामिन सी होता है। लेकिन जो पपीते की सब्जी, कच्चे पपीते की सब्जी आप खाएंगे तो पेट से संबंधित कोई भी समस्या हो वो सब ठीक हो जाए। इसके अलावा आप शाम के टाइम पाँच से सात मुनक्के और दो अंजीर भिगो दीजिए और सुबह इनका सेवन कीजिए। ऐसा करने से भी पेट से संबंधित समस्याएं दूर हो जाती हैं। जिनको भी एनीमिया यानी बॉडी में खून की कमी है, हीमोग्लोबिन कम है, तो हीमोग्लोबिन बहुत तेज़ी से बढ़ने लगता है। इसके अलावा पेट की समस्याओं को दूर करने के लिए स्प्राउट यानी अंकुरित अनाज खाना बहुत फ़ायदेमंद है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हम अंकुरित अनाज खाते हैं तो हमारा डाइजेशन बिगड़ जाता है, तो ये पेट से संबंधित समस्याओं को कैसे दूर करेगा? कम क्वांटिटी में खाइए, सिर्फ तीन से चार चम्मच ही अंकुरित अनाज आपने पेट से संबंधित समस्याओं को ठीक करने के लिए खाने हैं, वो भी हल्का सा बॉयल करके। तीन से चार चम्मच बस इतना ही लेना है। सुबह नाश्ते से दस मिनट पहले आपने इनका सेवन करना है। इसके अलावा वीट ग्रास यानी गेहूं के गवारे का जो जूस आता है ना, वो आपने लेना है और एलोवेरा जूस लेना है। ये दोनों जूस को, एलोवेरा जूस के चार चम्मच और वीट ग्रास के दो चम्मच, इनको मिक्स करके एक गिलास पानी यानी दो यानी कि ढाई सौ एम एल पानी में मिक्स करके आपने सुबह खाली पेट ले लीजिए। पेट से संबंधित कोई भी समस्या हो ठीक हो जाए, किसी भी मेडिसिन को लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो ये थी बहुत ही खास इन्फॉर्मेशन जिनको पेट से संबंधित कोई भी विकार है। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो आप लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.